दोस्तों जब कुछ बनाने का खास मन न कर रहा हो और टाइम भी ना हो बट खाने का कुछ मसेदार सा मन हो तो आप उसमें बना सकते हो यह यमी सा मसाला प्याज पराठा जिसको बनाना बहुत ही आसान है बहुत जट पट बन जाता है बट खाने में बहुत ज़़ादा तो इसको आज हम बनाना सीखेंगे, चलिए देखते हैं, इसके लिए हमें किनके चीजों की जुरुत पड़ेगी? तो इस मसाला प्याज पराठा के लिए मैंने दो बड़े साइस के प्याज लिए हैं और उनको हमें करना है बारीक चॉप तो ये हो गए बारीक से चॉप और इस तरीके से आप देख सकते हो, एकदम फाइनली चॉप करना है हमें, इसके बाद यहाँ पर हम इसको ट्रांसफर कर लेंगे एक बड़ी बोल में, इसमें हम कुछ चीजें और एट करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च बारी कट कर, इसको स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें आड़ करेंगे आधा चोटा चमच रट चिली पाउडर और आधा चोटा चमच काश्मीरी रट चिली पाउडर कलर देने के लिए, इसमें हम आड़ करेंगे आधा चोटा चमच पावभाजी मसाला, मसाले दर फ्लेवर के प्रज़ के लिए चट पटे फ्लेवर के लिए डालेंगे अधा चोटा चमच चाट मसाला पाउडर। इसके साथ ही इसमें हम कुछ सुखे मसाले और भी एट करेंगे जिससे का टेस्ट बहुत इदा नहांस हो जाएगा अधा चोटा चमच भुने जीरे का पाउडर और अधा चोटा चमच सौफ का पाउडर। साथ में इसमें डालेंगे एक चोटा चमच अजवाइन इसको आप ज़रूर डालिएगा हातों के बीच में क्रश करके प्याज के पराठों में अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और एक स्पेशल इंग्रीडियंट वो है एक बड़ा चमच देसी घी इसको आप जब आट करके ये पराठे बनाएंगे प्याज के तो आप सोच नहीं सकते उनका टेस्ट कितना जादा बहतरी होने वाला है तो सब चीजों को मिक्स करके थोड़ दिर अलग रख देंगे और आपने देखा भी मैंने नमक आड़ नही जब भी पराठे हम बनाते हैं भरवा तो इसका डो एकदम सॉफ्ट होना चाहिए इसको रख देंगे आदे घंटे के लिए सेट होने के लिए अब जब हमें पराठे बनाने स्टार्ट करने हो तब हम इस मिक्षर में डालेंगे एक से सवा चम्मच के करीब नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक एड़ कर सकते हैं और प्याच को अच्छे से मिक्स कर लीजे नमक के साथ तो ये आटा भी हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका आप देख सकते हो आधा घंटा अगर आप इसको इस तरीके से रख दोगे तो एकदम से लचीला सा हो जाता है खूब अच्छा सा पानी डाल के आपको धीरे धीरे इसको गूनना है जिससे कि ये खूब सॉफ्ट हो जाओ लचीला हो जाए सुखाटा मैंने ले लिया है पर्थन के लिए जिसे हम इसको बेलेंगे तो इस तरीके से बड़ी सी लोई लेंगे और इस तरीके से इसको सुखाटा लगा कर गोल गोल कर लेंगे गठा कर लेंगे और इसमें दो बड़े चमच भरकर जो मिक्षर हमने बनाया है प्याज का उस कि प्याज है तो जहां पर भी जो है बेलन पड़ता है यह थोड़ा सा जो है अपना रंग दिखाना शुरू कर देता है बड़ की टेंशे लेने की जरूरत नहीं है आप देख सकते हो कि जहां जा प्याज है वहां थोड़ा सा खुला देख रहा है बट फिर भी यह बहुत के लिए मैंने देशी घी का यूजिया है आप चाहें तो इसको रिफटाइन वाइल यह फिर सरसो के तेल में भी बना सकते हैं सब ही चीजों से ही अच्छा लगे Wash Flate देसी घी और जो है सरसो के तेल में ज़्यादा टेस्ट आता है तो इसको मैंने दोनों तरफ से अच्छे से करारा सा सेक लिया है और इसको में सर्व कर रही हूँ टमैटो केचप के साथ क्योंकि जैसे मैंने बोला हमारे पास टाइम कम है तो हम बहुत ज़्यादा चीजे और इतना ही सफिशेंट है दूसरा पराठा भी आपने देखा जैसे कि अच्छा सा फूल भी गया था तो कई पराठा आपके फूलेंगे कई पराठे नहीं भी फूल सकते हैं तो बस गर्मा गरम इसको बनाईए और एकदम क्रिस्पी से बिल्कुल मज़ेदार से पराठे आपक सकते हो खासकर मॉर्णिंग के टाइम में अगर आपको नाश्ते के लिए कुछ स्पेशल चीज चाहिए तो आप इसको जरूर बना सकते हो मैं इसको नाश्ते में जबी भी समय कम रहता इसको जरूर ट्राइ करती हूँ आप सबको ये वीडियो कुछ हेल्पफुल लगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया